अगर आपने मिर्चे लगा रखी है तो जब भी ये पक जाती है मिर्च यानि हर्वेस्टिंग के लिए तियार हो जाती है तो उसे प्लांट से अलग कर लीजिए अब देखो ये एक ही पोट में तीन प्लांट लगे हुए है और इसमें देखो कोई किसी तरह की नई जो ग्रो ग्रोथ हाई हुए है और नए पत्ते निकल रहे है नए नए छोटे छोटे फ्लावरिंग बढ़ भी आ रही है और फिर और मिर्चे भी तैयार होएंगी इस तरह से तो जो प्लांट पे कोई भी फ्रूटिंग हो वो पक जाए तो उसे अलग कर लीजिए ताकि नए नए से दो प्लांटों में बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है और इसमें किसी तरह की ग्रोथ नहीं है क्योंकि जो प्लांट की एनर्जी है वो उसी में लगी हुई है पहले वाली मिर्चों में